अस्लमस्य कुम दोस्तों आज हम बात करेंगे फायर सप्रिंखलर सिस्टम के बारे में इसको हम डिलूज फायर सप्रिंखलर सिस्टम कहते हैं क्योंके यह उस ज ambiguity लगाया जाता है जहांपर हैजर्ड़ ज्यादा होता है फार एक्जैंपल के तोर पर ये transformer की जगा पे लगाया जाता है दूसरे नमबर पर इसको tank हो गए या vessel वगएरा हो गए उस जगा पे लगाया जाता है और तीसरे नमबर पर इसको fuel station हो गए जहां पर fuel होगा वहां पर लगाया जाता है यानि के जहां पर ज्यादा hazard होगा उस जगा पे इसको लगाया जाता है वैसे तो इस Deluge File Supprinkler System के बहुत से parts होते हैं लेकिन हमने सिरफ यहाँ पे इसकी working के बारे में पढ़ना है कि यह Supprinkler System कैसे activate होता है तो उसके लिए सिरफ मक्सूस special parts को हम पढ़ेंगे ता कि आपको असानी से समझ आ सके तो number one पे यह जो होता है इसको हम कहते हैं Deluge Valve और दूसरे number पे यह जो होता है इसको हम कहते है Phone Tank Bladder यह सभी parts को मैं आप तफसीर से आपको बताऊंगा कि यह किस तरह work करती है और यह किस तरह activate होता है और किस तरह यह deactivate होता है और number 3 पे यहां पे जो लगा होता है इसको हम कहते हैं Constraint Valve और number 4 पे यह जो होता है इसको हम कहते है Proportional Valve और 5 पे यह जो लगा होता है Valve इसको हम कहते हैं Solenoid Valve और number 6 पे जो है यह जो लगे होता है यह Control Panel होता है इसको हम बोलते हैं Atleast Control Panel और साब पर जो होता है फाय सप्रिंग्लर सिस्टम यह वाला और यह जो लगे हुए हैं यह डिटेक्टर लगे होते हैं यह स्मॉक डिटेक्टर भी हो सकते हैं और दूसरे हीट डिटेक्टर भी हो सकते हैं जो कि हीट को सेंस करते हैं और यह यहां पर लगे होते हैं अब हम सम कर लेते हैं यहाँ से लेके यह वाल यह वालोन होगा और यह वाला से लेकर यह फ्सटंस होगा आप और हम समहीते हैं कि आरी हैं हमारी है फायर हेड्रंड वाली यह है यहां से जो पानी है यहां पर आता है यह तो फिर यह इस लाइन से होता हुआ यह यहां से होता हुआ यह डिल्यूज वाल के डायप्राम पर प्रेशर डालता है अब हम बात करते हैं कि यह किस तरह pressure डालता है इसी को हम बड़ा करके यहां पे बनाते हैं तो यह वाली line जो है यह हमने बना दी यह वाली main line pipe की जो pump से आ रही है और यहां पे आके हमने यह जो line उपर को जो जा रही है यह वाली बना दी और यह वाली और यहां पे हमने लगा दिया dilute valve यह होगा इस तरह यह वाला हमारा लग गया dilute valve और यह अब यहां से यह जो line निकलती है pressurized line इसको हम primary line पर बोलते हैं यह इस तरह आती है यह यहां पर इसके बना होता है diaphragm यहां पर spring लगा होता है जब पानी इस diaphragm पर pressure डालता है तो यह जो डाया फ्रायम है यह वाली जगा से यह यहां पर आ जाता है तो यह line जो है यह बंद हो जाती है जो पानी यहां से आगे क्रास नहीं होता तो जैसे ही पानी जो है वह release किया लगता है अब पानी ने यहां पे इसके डियाफ्राम पे प्रेशर डाला और यह इसके डियाफ्राम ने जो नीचे आ गया और यह डिलूज वाल आफ हो गया अब पानी यहां तक बंद हो गया आगे इस लाइन में पानी नहीं है तो इसी तरह यह पानी यहां से होता हुआ है यहां पर आगे नहीं गया क्योंकि solenite valve जो है वो off है तो फिर यही पानी यहां से होता हुआ प्रेशराइज पानी यह constraint valve पर आके इसने दुबाव डाला यह constraint valve जो होता है यह भी control valve की तरह ही होता है इस पर भी spring लगा होता है और यह जब इसके उपर pressure डलता है तो इसका diaphragm नीचे हो जाता है और यह जो line है यहां से पानी को बंद कर देती है और जब पानी यहां से pressure काम होता है तो यह spring उपर हो जाता है और पानी यहां से चलना start हो जाता है तो अब बात करते हैं आगे अब ये दूसरे form bladder tank के बारे में इसी form bladder tank को अब हम बड़ा करके देखते हैं तो ये इस तरह होता है ये जो line है ये आ रही है इस से नीचे ये इस तरह और ये जो उपर है ये यहां पर concentrate valve लगा होता है अब पानी जो जब यहां पर आता है तो ये जो form bladder tank होता है इसमें एक bladder होता है ट्यूब नवा होती है जो यहां पर ऐसे इसके अंदर डाल दी जाती है और इस bladder के अंदर जो है वो form भर दिया जाता है liquid form में जो के बहुत ही एक गाड़ा होता है जयानिके A triple F और भी बहुत सारे form होते हैं जैसा के protein form होता है, alcohol form होता है इसी तरह के और भी form होते हैं वो दुरोल के मताबर इसमें भर दिया जाते हैं अब यह जो pressurized पानी होता है यह इसके उपर ऐसे दबाओ डालता है जब इसके side से पानी जो है वो दबाओ डालेगा तो यह जो ऐसे tide हो जाएगा इसको सुकड़ने पर मजबूर कर देगा और यहां से आगे valve बंद होगा तो जितना इसकी limit होगी वहाँ तक यह सुकड़के बंद हो जाएगा लेकिन इसका pressure पानी का इसके उपर पड़ता रहेगा क्योंकि यह valve आगे बंद है यहां से form निकलेगा नहीं अब हम बात करते हैं कि यह जो सारा system है यह काम किस तरह करता है अब यह sprinkler system लगे हुए है यहां पर अब इस हिस्से पर आग लग गई है transformer के उपर तो यह जो detector होगा अगर तो यह smoke detector हुआ तो यह जब यहां इसका धुमा जो है यह इसके smoke detector तक पहुँचेगा तो यह इसको sense कर लेगा और अगर यहां पर heat detector लगे हुए तो वो इसकी जब heat यहां पर पहुँचेगी तब यह detect कर लेगा अब यह जो smoke detector है एक दो तीन चार इन सब का जो connection है यह जो wire है इसके साथ किय बढर गया थैया अब यह wire जो है यह जा रही है control यह जा रही है release control panel पर अब यह जो रूइस control प्र होगा यह इसको आगे HERE यह सब वाल पर अब ये इसको एक्टिवेट कर देगी सोलिनाइट वाल पर और ये वाल जो है ये खुल जाएगा अब सोलिनाइट वाल को एक्टिवेट ये किस तरह करेगी अब ये सोलिनाइट वाल जो होता है ये इस तरह का होता है इसमें ये इसका हैड होता है अगर इसका क्रास स main pipe की line होती है जहां से पानी आता है और यहां से जाता है अब यह जो इसकी wire है इसका connection यह वाली जो wire होती है इसके साथ कर दिया जाता है जब यह activate होती है तो इसमें जब crunch आता है तो यह जो magnetic होते हैं यहां से electromagnetic waves पैदा होती है जिसकी वज़ा से यह जो इसका head लाइए ओपर उठ जाता है जब head उपर उठता है तो यहाँ से पानी जो पहरा स्टार्ट हो जाता है और जब यहाँ से इसको आऐब किया जाता है तो उसके बाद यह जो इसके magnet होते हैं ये आपस में इसको push करते हैं जैसे कि अब दो मकना 30 होते हैं, उसके एक सीरे को अगर हम मलाएं, तो वो आपस में एक दूसरे के करीब जाएंगे, और जब इसको उल्ट करके दिखाया जाए, तो ये इसको दूसरी तरफ धिकेलेंगे, जैसे ही इसका क्रंट आफ किया जाता है, तो ये इसको ऐसे पुश क दिखेलते हैं, तो ये जो इसका हैड होता है, वो फोरण नीचे चला जाता है, जब इसको क्रंट आफ किया जाता है, तो ये पानी यहां से आगे जाना बंद हो जाता है, अब जैसे इसको क्रंट मिला, तो इस सोलेनाइट वाल जो एक्टेव हुआ, और ये वाल यहां से, इसका जो head है यह उपर को हो गया और पानी यहां से यहां पर drain valve है और पानी यहां से निकलना start हो गया जैसे ही पानी यहां से निकलना start होगा तो यह जो line है यहां पर यह मैंने cross किया हुआ है इसको यह pressurized line होंगी और इसका जो pressure है वो कम होना शुरू हो जाएगा जैसे ही यह यहां से pressure यह वाली line जो इसका pressure जल से ही कम होगा तो इसके उपर डायाफ्राम के उपर यह pressure डार रही होंगी वो भी कम होना शुरू हो जाएगा और डायाफरान जो है इसका डिलोज वाल का उपर को होना स्टार्ट हो जाएगा जैसे यह उपर को होगा तो यहां से जो पानी है यह आगे आसे जाना शुरू कर देगा में लाइन का जो पानी है वो आगे जाना शुरू कर देगा और जब और इस लाइन का pressure कम होगा तो यह वाली जो line थी इसका भी pressure कम होगा क्यूंकि पानी यहां से जो drain valve से बाहर निकलना शूरू हो जाएगा जाएगा ज़ैसे यहां पर जाएह एक कर यहां चला जाएगा और प्रिश्ष जितना प्रेशर इस पे डलता जाएगा वो अतना बाहर निकलता जाहएगा अब फो मं जो है वो भी इस जगा पर आ गया मिआ मियंगा यह वह फोम और पशूम आपस में मिक्स होंगा जो शो तीес परसेंट जो होता है वो फॉम होता है और जो 97 परसेंट होता है वो पानी होता है वो इस परपोश्चनल बाल पर सेट किया होता है उसका प्रासर बहुत ज्यादा है वो मैं आपको नेक्स वीडियो में बताऊंगा कि वो कैसे मिक्स होता है अब यहां पर पानी जो और फॉम को बेहना शुरू होगा जैसे यह नीचे माइना शुरू होगा इसमें एर मिक्स होगी तो यह जो लिक्वड़ था यह फोम की शक्षकल इफ्तियार और यह फोम यह जो यहाँ पर आग लगी होगी इसके उपर पड़ेगी यह समदरी का अमल कर लगी उसको धाप लगी और आग हमारी बुझ जाएगी जैसे ही हमें पता चले कि आग हमारी बुझ गई है और सुरी यहां पे जो है यहां पे एक वायर जो है वो यहां पे गॉंग बेल लगी होती है उस पर भी जाती है और एक वायर जो है वह हमारी electric control panel में भी जाती है यहां से भी हमें पता चल जाता है और यह बेल से भी हमें पता चल जाता है कि आग जो है वो कहीं पर लग गई है अब जैसे यह आग हमारी बुझे की तो हम ने फिर इसको manually off करना होता है manually off करने से हम पहले सबसे पहले इस वाल को अफ करेंगे यहां से जब अफ करेंगे तो यहां से जो फोम है liquid form वो यह triple F जो है जो इस line में form होगा वो सारा form बाहर निकल जाएगा जब वो सारा form जो है वो chemical जो बाहर निकल जाएगा फिर हमने इसको डिलूज बाल को off कर देना है, solenite बाल को off करेंगे जैसे ही यहां से पानी जो है और ये pressure फिर इस पर बले पड़ेगा और ये इस पर बंद हो जाएगा और next जो अगली आग होगी फिर इसी तरह ये सारा process चलेगा ये डिडेक्ट करेंगे और फिर ये सारा process इस तरह वरक करेगा अब उमीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक कर दें अगर आप मेरे इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं आपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लिए अलाहाफ़ अ